जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हिमांशु कुमार और आज के दिन इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Lloyd Steel and Industries Limited company के बारे में। Lloyd Steel आपको पता है कि मेटल सेक्टर का एक शानदार दमदार पेनी स्टॉक है। पेनी स्टॉक हालांकि देखिए मार्केट कैप के लिहाज से पेनी स्टॉक नहीं है, कंपनी का share price कम है जिसकी वजह से लोग इसको पेनी स्टॉक मान लेते हैं। हालांकि स्टॉक जैसा भी है आने वाले समय में एक मल्टी बैगर स्टॉक बनकर साबित होगा, ये मैं आपसे आज कह रहा हूँ, आप इस बात को नोट कर लीजिए। इसलिए यदि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आप इस शॉर्ट टर्म के गिरावट की वजह से तनाव मत लीजिएगा। इस वीडियो में बताऊंगा कि आज के दिन इस स्टॉक में जो गिरावट देखने को मिला है वो गिरावट के पीछे की वजह क्या है, जबकि आपको पता है कंपनी के हाल ही में क्वार्टर थ्री के नंबर आए हैं, नंबर काफ़ी शानदार आए हैं, आपको पता होगा, नहीं होगा तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस अच्छे नंबर के बदौलत कंपनी के share price के ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद share price में गिरावट देखने को मिल रही है। और ये गिरावट कब तक चलेगी, आपको इसमें आगे क्या करना चाहिए, इन सभी मुद्दों पर एकदम विस्तार से बात होगी। बस आप थोड़ा समय तक इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। मैं आपसे कहता नहीं हूँ और आप भी करते नहीं दोस्तों, लाइक करने से मुझको मोटिवेशन मिलता है, मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाता हूँ। आप चलिए शुरू करते हैं Lloyd Steel के बारे में। Lloyd Steel का share price अभी देख सकते हैं, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो तकरीबन बाईस रुपये के आसपास चल रहा है और आज के दिन इसमें डेढ़ परसेंट से थोड़ा सा अधिक इसमें गिरावट देखने को मिला है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब। अब देखिए यदि पिछले सिक्स मंथ में देखेंगे तो सिक्स मंथ में स्टॉक तकरीबन पैंतीस परसेंट के आसपास चढ़ा है। यहाँ पर देखिए कितना शानदार निचली स्तर से इसमें शानदार रिकवरी हुई और प्राइस ऊपर तक गया है। और उसके बाद एक मंथ में देखेंगे तो एक मंथ में भी तकरीबन ये स्टॉक पच्चीस परसेंट के आसपास चढ़ा है। हालांकि ये जो चढ़ाव देख, ये जो आप देख रहे हैं कि एक मंथ में स्टॉक पच्चीस परसेंट चढ़ा है, ये क्वार्टर थ्री का कमाल इसमें है। क्वार्टर थ्री के जो नंबर आए हैं उसके बदौलत, उसके अलावा देखेंगे तो जो मेटल सेक्टर में तेजी आई है और जो मेटल सेक्टर का डिमांड आने वाले समय में बढ़ सकता है, उसकी वजह से भी इन स्टॉक में, इस स्टॉक में तेजी देखने को मिली है। एक सप्ताह में भी देख सकते हैं तकरीबन साढ़े चार परसेंट के आसपास पिछले एक सप्ताह से इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। और पिछले एक दिन में देखें तो जैसे अभी मैंने बताया डेढ़ परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रही थी और अभी देखिए तुरंत ये दो परसेंट के आसपास ये गिरावट हो गया। आपको बिल्कुल डरना घबराना नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ आपको करना क्या है उसके बारे में एकदम विस्तार से बताऊंगा। बस आप ये समझिए कि Lloyd Steel में यदि आपका इन्वेस्टमेंट है तो आपको एक परसेंट भी चिंता नहीं करना है, क्योंकि ये मेटल सेक्टर से बिलोंग करने वाला स्टील कंपनी और मेटल सेक्टर का डिमांड आने वाले समय में इतना भयानक बढ़ेगा कि जो छोटी कंपनियां हैं Lloyd Steel जैसी जो मेटल सेक्टर से बिलोंग करती हैं, ये रॉकेट बनते हुए दिखेंगे, इनका share price आपको रॉकेट बनते हुए दिखेगा। यहाँ पर देखिए इसमें देख सकते हैं कि ये जो कंपनी है अभी ए एस एम स्टेज वन में है, सेबी ने इसको ए एस एम की श्रेणी में डाल दिया। होता क्या है कि जब किसी स्टॉक का प्राइस काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ जाने लगता है तो सेबी को थोड़ा सा चिंता हो जाता है कि आखिर इस स्टॉक में चल क्या रहा है कि इसमें इतनी तेज़ी देखने को मिली इतने कम समय में। तो सेबी जांच परख करने के लिए बेसिकली किसी स्टॉक को ए एस एम की श्रेणी में डाल देता है। ये उतनी चिंता की बात नहीं होती, लेकिन जो रिटेल निवेशक होते हैं, जो हमारे और आपके ऐसे नए नए लोग Share Market में आए हुए होते हैं, वो डर जाते हैं कि एस एम स्टेज में चला गया, इसका मतलब इसका प्राइस नीचे जाएगा। और वो करते क्या है कि अब इस स्टॉक से बाहर निकलने लगते हैं, यानी कि अपने शेयर को सेल करने लगते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आज के दिन इस स्टॉक में आठ लाख के आसपास सेलिंग, मतलब आठ लाख शेयर अभी इस स्टॉक के सेल किए गए हैं, जबकि बाई कितना किए गए हैं, सिर्फ दो लाख ग्यारह हज़ार। यानी कि सेलिंग प्रेशर इस स्टॉक में ज़्यादा है, बाइंग प्रेशर कम है। तो जब किसी स्टॉक में सेलिंग प्रेशर आएगा तो इसकी वजह से भी प्राइस नीचे आता है। तो ये एक छोटी सी बात है, कॉमन बात है, ये उतनी चिंता की बात नहीं है। जैसे मैं यहाँ पर दिखाऊं तो इस कंपनी के जो अभी हाल ही में क्वार्टर थ्री के नंबर आए हैं वो देखिए, एक बार नंबर के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद आगे के बारे में, आगे क्या होने वाला है, कैसे हो सकता है उसके बारे में बताऊंगा। देखिए अभी इस कंपनी के हाल ही में जो कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर आए हैं तो इसमें देख सकते हैं इसका सेल्स दिसंबर क्वार्टर में अंठावन करोड़ हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में यानी सितंबर क्वार्टर में सिर्फ तीस करोड़ के आसपास था। कितना शानदार, तकरीबन डबल का इसमें अंतर है इस कंपनी के इस बार सेल्स हुआ है। और जब डबल हुआ है सेल्स तो कंपनी का प्रॉफिट भी शानदार हुआ है, जो देख सकते हैं तेरह करोड़ के आसपास कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में सिर्फ आठ करोड़ के आसपास था। यानी कि सेल्स बढ़ा है तो प्रॉफिट बढ़ा है, जो कि स्वाभाविक बात है। और इसका अलावा यदि आप यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी का जो बुक वैल्यू है वो माइनस में नहीं है, एक के आसपास है, एक एक रुपये के आसपास है, जो काफ़ी शानदार है। उस कंपनी का बुक वैल्यू देखिए बाईस रुपये के आसपास, यानी बुक वैल्यू काफ़ी ऊपर है। Share price book value हमेशा ऊपर होना ही चाहिए। इसके अलावा इसका जो रिटर्न ऑन इक्विटी है नौ परसेंट के आसपास है तकरीबन, जो आर ओ है वो भी पाँच परसेंट से अधिक आसपास है। ओवरऑल फंडामेंटल में भी कोई कमी नहीं है, कंपनी का फंडामेंटल प्लस हर बार जो क्वार्टर के रिजल्ट आ रहे हैं वो सब शानदार आ रहे हैं। बस जैसे मैंने बताया कि लोग पैनिक सेलिंग इसमें करने लगते हैं, लोग डर जाते हैं शॉर्ट टर्म की गिरावट की वजह से, या जो इन दिनों मार्केट में निगेटिव माहौल चल रहा है, आप देख सकते हैं बाजार का भी मूड इन दिनों अच्छा नहीं है। इन सभी चीज़ों से लोग क्या करते हैं, इसमें घबराकर पैनिक सेलिंग करने लगते हैं, जिसकी वजह से शॉर्ट टर्म में इसमें गिरावट देखने को मिलता है। लेकिन यदि आपका नजरिया इस कंपनी में यानी कि Lloyd steel industry में लॉन्ग टर्म का है तो आपको इन शॉर्ट टर्म में गिरावट की वजह से बिल्कुल चिंता नहीं करनी चाहिए और आप किसी भी कंपनी में हमेशा लॉन्ग टर्म का ही व्यू अपना कर चलें। अब यहाँ पर आपको टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से भी बताऊँ तो अभी देख सकते हैं ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है बाईस रुपये से चौबीस रुपये के बीच में। और आपको पता है जब कोई स्टॉक कंसोलिडेट करने लगता है किसी दो प्राइस के बीच में, तो जब इस कंसोलिडेशन से बाहर निकलता है तो सामान्यतः प्राइस ऊपर ही जाता है। इसलिए यदि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आप बने रहिए और तब तक बने रहिए जब तक कि प्राइस ऊपर न चले जाए, खासकर यदि लंबी अवधि के निवेशक है तब। और शॉर्ट टर्म के लिए यदि आए हैं, कुछ दिनों के लिए स्विंग ट्रेडिंग करने आए हैं, तो आप क्या कीजिएगा कि जैसे अभी आप देख सकते हैं इस स्टॉक का प्राइस बाईस रुपये के आसपास चल रहा है, बाईस रुपये से नीचे आता है, बीस रुपये के करीब आता है, तब आप बेच के निकल जाएगा, क्योंकि आप शॉर्ट टर्म के लिए आए हैं और शॉर्ट टर्म वालों के लिए ज़्यादा कमाई स्टॉक मार्केट में नहीं होता है, ज़्यादा अच्छा पैसा वो लोग कमा पाते हैं जो लॉन्ग टर्म का व्यू अपनाकर चलते हैं। तो देखिए Lloyd Steel के बारे में कुछ नया अपडेट नहीं है। बेसिकली आज के दिन इसमें जो गिरावट देखने को मिली इसके पीछे की वजह क्या है, क्यों प्राइस गिर रहा है, कब तक गिर सकता है और आने वाले समय में क्या हो सकता है, सभी बातें मैंने बता दी। Lloyd Steel के बारे में जो बातें मैंने बताई मैं उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। मन में कोई कन्फ्यूजन या सवाल है तो हमसे कमेंट में जरूर पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करने के लिए आप मुझको Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ मैं सबके सवाल का तसल्ली से जवाब देता हूँ। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।